नमस्कार, आइए सुनते हैं Ma ki Madhur Smritiyan नामक पुस्तक से सिस्टर निवेदिता के श्री श्री माँ शारदा देवी के संस्मरण का अगला अंक। इससे पहले हम उनकी श्री श्री माँ शारदा देवी से संबंधित स्मृतियां सुन चुके हैं। सिस्टर कह रही हैं कि हमारी इस छोटी सी गृहस्थी की स्वामिनी थी श्री माँ। उनके बारे में कुछ भी कहने का प्रयास मेरी धृष्टता होगी। उनके जीवन का इतिहास सब लोगों को विदित है। पांच वर्ष की आयु में उनका विवाह हुआ और अठारह की आयु तक वे पति को भूली रहीं। इसके बाद अपनी मां की अनुमति लेकर गांव से पैदल गंगा तट पर स्थित dakshineswar मंदिर में पति के पास गईं। पति को विवाह बंधन की बात याद आई, परंतु जो जीवन उन्होंने अपनाया था उन्होंने उसी के आदर्श की बात पत्नी को सुनाई। उत्तर में पत्नी ने भी दृढ़तापूर्वक उनके उस जीवन पथ के लिए सर्वांगीण मंगल कामना की, उन्हें गुरु के रूप में स्वीकार किया और केवल शिष्य के समान ही उपदेश के लिए प्रार्थना की। ये सारी बातें सर्वविदित हैं। सिस्टर निवेदिता आगे बता रही हैं कि इसके बाद कई वर्ष तक वे एक आज्ञाकारी शिष्य की भांति मंदिर के उद्यान के एक ही कमरे में पति के साथ रहीं। वे एक साथ सहधर्मिणी, सन्यासिनी तथा पति के शिष्यों में सर्वोपरि रहीं। शिक्षा शुरू होने के समय उनकी आयु कम थी। बाद में बातचीत के दौरान कभी-कभी वे शांत भाव से बताती कि उनके पति द्वारा प्रदत्त शिक्षा कितनी दिशाओं में फैली हुई थी। sri ramakrishna सारे कार्य ठीक-ठीक करना पसंद करते थे। यहाँ तक शिक्षा देते कि दिए की सारी सामग्री को दिन में ही कहीं एक जगह जुटाकर रखना होगा। ठाकुर को दुखी भाव सहन नहीं होता था। कठोर साधना करने के बावजूद वे जीवन के लावण्य तथा सौंदर्य से प्रेम करते थे। शांत और गंभीर आचरण पसंद करते थे। इसी समय की बात है। एक दिन पत्नी श्री श्री माँ शारदा देवी ने उत्फुल्ल शिशु की तरह गर्व के साथ पति के समक्ष एक टोकरी फल तथा शाक सब्जी लाकर हाजिर किया। इस पर पति ने गंभीर होकर कहा, पर खर्च में इतनी बढ़ोतरी क्यों?
इस अप्रत्याशित आघात से तरुण पत्नी की सारी खुशी क्षण भर में लुप्त हो गई। लेकिन यह सब मेरे लिए नहीं है, कहते हुए वे अश्रु भरे नयनों के साथ चुपचाप चली गईं। श्री रामकृष्ण बेचैन हो गए। पास के शिष्यों को बुलाकर व्याकुलता पूर्वक बोले, अरे तुम लोगों में से कोई जाकर उसे बुला लाओ, उसे रोते देखकर मेरी ईश्वर भक्ति भी उड़ जाएगी। श्री श्री माँ ठाकुर को इतनी प्रिय थी, तथापि माँ के चरित्र की एक प्रधान विशेषता यह है कि अपने आराध्य पतिदेव के बारे में बात करते समय कभी उनके साथ अपने व्यक्तिगत संपर्क का आभास तक नहीं होने देती थीं। पति की हर बात को सफल करने के लिए वे भली या बुरी सभी अवस्थाओं में सुमेरुवत अटल रहती हैं। वे अपने पति का गुरुदेव या ठाकुर के रूप में उल्लेख करती हैं। उनके साथ रहने वालों का कहना है कि उनकी बातों में कभी एक भी ऐसा शब्द नहीं रहता जिससे पति के साथ उनके संपर्क का कोई स्वाधिकार प्रकट होता हो। जो उनका परिचय ना जानता हो उसके लिए उनकी बातों से किसी प्रकार भी यह अनुमान लगाना संभव नहीं होता कि श्री रामकृष्ण पर उनका अन्य लोगों की अपेक्षा ज्यादा अधिकार है या उनके साथ उनका घनिष्ठतर संपर्क है। सिस्टर निवेदिता बता रही हैं कि काफी काल पूर्व ही पत्नी का शिष्या में विलय हो चुका है। यद्यपि पत्नी की परम निष्ठा रह गई है, तथापि उनके प्रति सबकी भक्ति असीम है और वह प्रतिक्षण व्यक्त होती रहती है। उदाहरण के तौर पर कहा जा सकता है कि उनके साथ ट्रेन में यात्रा करते समय कोई उनकी सीट के ऊपर की बर्थ पर जाने की बात सोच भी नहीं सकता। उनकी उपस्थिति ही सबके लिए एक पवित्र बात है। सिस्टर आगे कह रही हैं कि मुझे सर्वदा ही लगता है कि वे भारतीय नारी के आदर्श के विषय में श्री रामकृष्ण की चरम वाणी हैं, लेकिन क्या वे प्राचीन आदर्श की अंतिम प्रतिनिधि हैं या फिर नए आदर्श की अग्रदूत? उन्हें देखकर ही समझा जा सकता है कि बुद्धि और मधुरता के समन्वय से किस प्रकार एक अत्यंत सहज सरल नारी का जीवन भी बिताया जा सकता है। पर उसी के साथ मुझे उनकी अध्यात्म महिमा के समान ही उनके विशाल मुक्त मन की महिमा भी अपूर्व प्रतीत हुई। चाहे जितनी भी नई या जटिल समस्या उनके सामने रखी जाती है, मैंने कभी उन्हें उदार या महान निर्णय व्यक्त करने से हिचकते नहीं देखा।
उनका समग्र जीवन एक सतत प्रार्थना के समान है। उनका समग्र जीवन ब्राह्मण शासित समाज में बीता है, तथापि प्रत्येक क्षेत्र में वे स्वयं को परिवेश या आसपास के वातावरण से ऊपर उठा लेती हैं। यदि कोई अपने अनुचित आचरण से उन्हें आघात पहुंचाता है, तब उनमें एक अद्भुत शांत स्थिरता तथा प्रगाढ़ स्तब्धता छा जाती है और यही उनकी प्रतिक्रिया का एकमात्र लक्षण होता है। यदि कोई अपने बाह्य सामाजिक समस्या या उत्पीड़न के कष्ट की बात बताता है तो वे तुरंत अंतर्दृष्टि से घटना के मर्म में जाकर संबंधित व्यक्ति को समाधान का पथ दिखा देती हैं। और जब कभी कठोरता की जरूरत होती है, तब वे किसी प्रकार की बुद्धिहीन भावुकता से विचलित नहीं होती। यदि कोई अपने आचार आचरण से शीलता और मर्यादा की सीमा लांघे तो वह उनके समक्ष आने की अनुमति नहीं पा सकता। इसी प्रकार के एक दोषी व्यक्ति से एक बार sri ramakrishna ने कहा था, देखते नहीं, तुमने उसके अंदर की नारी महिमा पर आघात किया है, सर्वनाश। माँ पढ़ लेती थीं, रामायण पाठ में उनका काफी समय बीतता था, परंतु वे लिख नहीं पाती थीं। तो भी ऐसा बिल्कुल नहीं लगता था कि वे अशिक्षित हैं। उन्हें न केवल सांसारिक अथवा धार्मिक प्रशासन चलाने का कठोर अनुभव है, अपितु भारत के विभिन्न स्थानों में भ्रमण और प्रमुख तीर्थों के दर्शन का अनुभव भी है। सर्वोपरि मानव के लिए जो सर्वोच्च आत्मविकास संभव हो सकता है, sri ramakrishna की सहधर्मिणी के रूप में उसका सौभाग्य उन्हें मिला है। विराट की संगनी और साक्षी होने की महिमा को उन्होंने हर पल अनजाने ही वहन किया है। पर जब वे अगले ही क्षण किसी नई धर्म चेतना या भाव का स्पष्ट मर्म भेद कर डालती हैं, तब वही महिमा सर्वाधिक मुखर हो उठती है। आज के लिए बस इतना ही। सिस्टर निवेदिता की श्री श्री माँ शारदा देवी की ये मधुर स्मृतियां हम शेष अगले अंक में प्रस्तुत करेंगे। आशा है आपको यह प्रस्तुति अच्छी लग रही है। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। इससे हमारा भी उत्साह बढ़ता है और हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। नमस्कार।